जय हिंद दोस्तों, मैं अमित आर्या आपके अपने YouTube channel PCS maker में मैं आपका स्वागत करता हूं। तो आज मैं एक श्रृंखला लेकर आया हूं जो कि आधुनिक इतिहास का श्रृंखला रहेगा और मैं मेरा यही उद्देश्य रहेगा कि मैं एक टॉपिक कवर करूं और ठीक उसके बाद ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो इम्पोर्टेंट है BPSC, uppcs और बहुत सारे पीसीएस का एग्जाम जो है स्टेट गवर्नमेंट द्वारा लिया जाता है, वो सभी क्वेश्चन को मैं इंक्लूड करूंगा, ठीक है ना। तो आज मेरा आधुनिक भारत का पहला वीडियो है और वो भी आधुनिक भारत से स्टार्ट कर रहा हूं, क्योंकि किसी भी पीसीएस एग्जाम में आधुनिक भारत का वेटेज बहुत ही ज़्यादा होता है। तो चलिए समय बर्बाद नहीं करते हैं और डायरेक्ट मुद्दा पे आते हैं कि आज का जो टॉपिक मैंने लिया है वो भारत में वो भारत में यूरोपीय कंपनी का आगमन से स्टार्ट करते हैं, ठीक है ना। तो आज चलते हैं इसके बारे में। तो स्टार्ट करते हैं कि वास्को डिगामा द्वारा भारत, वास्को डिगामा द्वारा भारत एवं यूरोपीय कंपनी के बीच नए समुद्री मार्ग के खोज के कारण। तो क्या कारण रहा कि वास्को डिगामा ने भारत में या भारत का खोज किया समुद्री के माध्यम, समुद्र के माध्यम से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं क्या कारण रहे। पहला कारण है कि कस्तुनतुनिया पर तुर्कों का अधिकार हो जाना। तो ये बहुत बड़ा भूमिका था जिसके कारण बहुत प्रेरित हुए जो यूरोपीय दार्शनिक थे, जो व्यापारी थे वो। आगे चलते हैं। दूसरा है आपका कि जहाज रानी निर्माण एवं नौ परिवहन में प्रगति, इसका भी ये उद्देश्य है। तीसरा में चलते हैं पुनर्जागरण की भूमिका। यहाँ पर पुनर्जागरण की भूमिका थी कब? जब कुस्तुनतुनिया पर तुर्कों का अधिकार हुआ था उसके बाद, ठीक है ना। तो नेक्स्ट है आपका कि भारत से व्यापार कर अधिकार धन कमाने की लालसा। तो कहने का मतलब कि भारत से जो व्यापारी व्यापार करते हैं तो वहाँ से उनको लालसा था कि अधिक मात्रा में हम धन क्या करें, कमाएं, ठीक है ना, अधिक धन कमाएं। तो नेक्स्ट चलते हैं, यूरोप एवं एशिया के व्यापार पर वेनिस एवं जेने जिनेवा के व्यापारियों का अधिकार हो गया। तो वो भी बहुत बड़ा योगदान रहा, ये अधिकार हो गया, इसके कारण भी वो प्रेरित हुए। नेक्स्ट चलते हैं कि एशिया का अधिकांश व्यापार अरब अरबवासी के हाथ में और भूमध्य सागर तथा यूरोप यूरोप व्यापार इटली, कहाँ? इटली वालों के हाथ में चला गया। तो तो भाई प्रॉब्लम हो गया ना, सब कैसे व्यापार कर सकता है। तो इसीलिए वास्को डी गामा जो है पुर्तगाली था। एक बार तो वास्को डी गामा के बारे में थोड़ा जानते हैं। वास्को डी गामा जो है, चलिए वास्को डी गामा के बारे में जानते हैं। वास्को डी गामा एक पुर्तगाली निवासी था, पुर्तगाल का निवासी था। ये कैसे आया भारत में? तो ये जो है केप ऑफ गुड होप या उसको हिंदी में उत्तमशा अंतड़ी भी कहते हैं, ठीक है। उसी के रास्ते से वो एक गुजराती पथ प्रदर्शक थे, उनका नाम है अब्दुल, उनका क्या नाम है? अब्दुल मुनीक। उन्हीं की सहायता से कालीकट बंदरगाह पर, यानी कि कप, कपक डापू नामक स्थान पर वो क्या किए कि आए। तो कितना में आए, कितना ईस्वी में आए, तो देखिए ध्यान से, ये सत्रह मई चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में क्या किए, वो भारत में आया। तो वहाँ चलिए आगे देखते हैं, आगे का क्या है कि कालीकट के तत्कालीन शासक कौन थे, जमोरिन थे। और जमोरिन ने क्या किया कि वास्को डी गामा का स्वागत किया। तो बहुत अच्छा बात है कि भाई कोई बाहर से आएंगे तो उनका भव्य स्वागत करेंगे। चलिए नेक्स्ट आगे देखते हैं कि नोट में एक बात लिखा हुआ है, पेड्रो अल्ब्रेज केब्रल, ध्यान रहिए रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पेड्रो अल्ब्रेज केब्रल भारत पहुंचने वाला दूसरा पुर्तगाली था। पहला तो वास्को डी गामा था, लेकिन दूसरा याद नहीं होता है, इसीलिए आप ध्यान रखिएगा, पेड्रो करके भी याद रख सकते हैं आप शॉर्ट में। वो पंद्रह सौ ईस्वी में आए थे। तो पहला पुर्तगाली था वास्को डी गामा जो चौदह सौ अंठानवे में आया था, सत्रह मई चौदह सौ अंठानवे में। दूसरा जो था पेड्रो अल्ब्रेज केब्रल था, जो कि दूसरा पुर्तगाली था, पंद्रह सौ ईस्वी में आया था। और फिर वास्को डी गामा पंद्रह सौ दो ईस्वी में, कब, पंद्रह सौ दो ईस्वी में पुनः वास्को डी गामा भारत आता है। तो ठीक है, समझ में आ रहा है कुछ। नेक्स्ट चलते हैं, थोड़ा ये जान लेते हैं कि ये जान लेते हैं कि भारत में आने वाली यूरोपीय कंपनी का क्रम के बारे में जानते हैं। ये डायरेक्टली एग्जाम में क्वेश्चन यहाँ से बनता है, ठीक है ना। तो देखते हैं, देखते हैं सबसे पहला है पुर्तगाली, उसके बाद डच आते हैं, उसके बाद ब्रिटिश आते हैं जिसको अंग्रेज कहते हैं, और चौथा जो है डेनिश हो गया जिसको डेन भी बोलते हैं, पांचवा फ्रांसीसी हो गया, फ्रांसीसी फ्रांसीसी हो गया, और छठा जो है आपका कौन है, स्वीडिश है, ठीक है ना, स्वीडिश। तो एक ट्रिक के माध्यम से भी हम याद कर सकते हैं। एक ट्रिक है P D E D F S, P D E D F S, इस ट्रिक के माध्यम से याद कर सकते हैं। P D E D F S, इसको रट जाइए, ये ये जो भारत में आने वाले यूरोपीय कंपनी का जो क्रम है वो आपको याद हो जाएगा, ठीक है ना। अब, अब जानते थोड़ा सा एक चीज़ और, हाँ, फैक्ट्री स्थापना किसने पहले किया था वो ध्यान रखिएगा, ये भी एग्जाम में क्वेश्चन आता है यहाँ से। तो देखिए सबसे पहला जो है पुर्तगाली था, ठीक है, जो कि फैक्ट्री पुर्तगाली था, जो कि स्थापना वर्ष उसका क्या है चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में। अंग्रेज था जो सोलह सौ, फिर डच है सोलह सौ दो में, डेनिश है जो सोलह सौ सोलह में, फ्रांसीसी है सोलह सौ चौंसठ में, स्वीडिश है सत्रह सौ इकतीस में। तो ये आप बार बार देखिएगा, आपको याद हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए हम पहला मेरा क्या है, पहला मेरा है पुर्तगाली। तो हम पुर्तगाली के बारे में पहला हम जानने का कोशिश करेंगे, पुर्तगाली के बारे में पूरा डिटेल में पढ़ते हैं। तो पुर्तगाली के बारे में जानते हैं, ठीक है ना। पुर्तगाली के बारे में जानते हैं।
तो पुर्तगाली में सबसे पहला है कि 1503 में कोचीन यानी कि कोल्लम में पुर्तगाली कम पुर्तगालियों ने अपना प्रथम फैक्ट्री खोली। बहुत इंपॉर्टेंट बात है, फैक्ट्री जो खोली है कहाँ खोला है? तो कोचीन में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आगे आप देखते हैं, आगे चलते हैं कि एक फ्रांसिस्को डी अल्मीडा था, ठीक है, फ्रांसिस्को डी अल्मीडा था, उसने क्या किया था जो आगे देखते हैं। यह भारत में प्रथम पुर्तगाली गवर्नर बनकर आया था, क्या ध्यान रहेगा। नेक्स्ट है आपका, इसने 1509 में, कब? 1509 में मिस्र, तुर्की एवं गुजरात की संयुक्त सेना को पराजित करके द्वीप पर अधिकार कर लिया। बहुत अच्छा बात है क्योंकि अधिकार कर लिया। उसके बाद देखते हैं ब्लू, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक ना, ये ब्लू वाटर पॉलिसी वो किसने चलाया था? ब्लू वाटर पॉलिसी जो है फ्रांसिस्को डी अल्मेडा ने चलाया था। अल्मेडा याद रखिएगा, ना याद होगा तो अल्मीडा भी याद रखिएगा, ठीक है ना। चलिए आगे देखते हैं कि ब्लू वाटर पॉलिसी जो है वो अल्मीडा ने स्टार्ट किया था, तो क्यों किया था, क्या कारण था, इसका क्या उद्देश्य था? तो देखिए क्या है कि यह पॉलिसी हिंद महासागरीय के व्यापार पर पुर्तगीज यानी कि पुर्तगाली नियंत्रण स्थापित करने के लिए अल्मेडा ने शुरू किया था। इसका क्या उद्देश्य था? ताकि समुद्र के रास्ते जो है हम वहाँ पे कब्जा कर लेंगे, ठीक है, ताकि कोई दिक्कत न हो। आगे चलते हैं, नेक्स्ट आपका आता है अल्फांसो डी अल्बुकर्क। तो अल्फांसो डी अल्बुकर्क, अल्बुकर्क के नाम से भी जान सकते हैं। उसने क्या किया था कि भारत में पुर्तगीज शक्ति का वास्तविक संस्थापक इसी को माना गया है। क्यों माना गया है, आगे देखते हैं। पुर्तगीज सेना में भारतीयों की भर्ती प्रारंभ करवाई, ठीक है। आते आते गवर्नर बना, तो आते आते क्या किया कि वो पुर्तगीज सेना में भारतीयों का भी एंट्री करवा दिया, भर्ती करवा दिया, ठीक है ना। उसके बाद क्या हुआ कि अपने क्षेत्र में सती प्रथा का भी रोक लगा दिया। सती प्रथा तो जानते ही होंगे। उसके बाद जानते हैं बीजापुर के आदिल शाह से गोवा को जीत लिया, ठीक है ना, ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। उसके बाद दक्षिण एशिया की महत्वपूर्ण मंडी मलक्का पर भी यह नियंत्रण कर लिया, ठीक है। और उसके बाद फारस खाड़ी पर जो स्थित हरमूज पर भी अधिकार कर लिया। तो देखिए इतना सारा जो है आते आते इतना सारा काम किया जो कि पुर्तगाली जो है अपने आप में एक मजबूत बन सके। तो इसलिए अल्बुकर्क को इसलिए अल्बुकर्क को वास्तविक संस्थापक के नाम से जाना जाता है। अब नेक्स्ट आते हैं, नेक्स्ट है आपका नीनो डी कुन्हा। तो देखिए जानते हैं कि इनके बारे में भी जानते हैं कि क्या कर किया। तो पहला है कि गोवा को पुर्तगी पुर्तगीज राज्य की औपचारिक राजनीति राजधानी बनाई, ठीक है। उसके बाद क्या किया कि इसने मद्रास यानी कि सैंथीमीर सैंथीमीर मद्रास, हुगली यानी कि बंगाल द्वीप में पुर्तगीज बस्तियों का भी स्थापना इसने किया।
उसके बाद जानते हैं, आगे देखें, बंगाल के शासक मसूद शाह द्वारा पुर्तगालियों को चटगांव और सतगांव, ठीक है, चटगांव और सतगांव में व्यापारिक कंपनी खोलने की अनुमति दी गई, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट में चलते हैं, अकबर की अनुमति से, किसकी अनुमति से? अकबर की अनुमति से हुगली में कंपनी की स्थापना हुआ। नेक्स्ट है कि शाहजहां ने पुर्तगालियों के अधिकार से हुगली नदी छीन लिया, क्योंकि थोड़ा सा विवाद हो गया था। तो आगे चलते हैं भाई, जानते हैं ये ये सारी बातें थी जो पुर्तगाली के बारे में था, ठीक है ना। एक इंपॉर्टेंट बात है, ध्यान से समझिएगा कि पुर्तगाली के पतन का कारण क्या था। तो पुर्तगाली के पतन का कारण था, सो देखते हैं। पहला कारण था कि भारतीय स्त्री से विवाह एवं धर्म का अंतर, यानी कि धर्म में जो परिवर्तन किया जाता था उसके बारे में, इसके कारण जो है पतन होना स्टार्ट हो गया। नेक्स्ट आपका है व्यापारी प्रशासन में अकुशलता, खुश नहीं रहता था व्यापार सब, उसमें दिक्कत होने लगा था, उसके कारण भी पतन होना स्टार्ट हो गया। रिश्वतखोरी बढ़ गया, रिश्वतखोरी हो गया, फिर से भ्रष्टाचार बढ़ गया, तो ये तो कहीं ना कहीं पतन का कारण ही है ना। फिर उसके बाद डचों का प्रवेश भी आने लगा सैन्य चुनौतियों के माध्यम से, ठीक है। तो देखिए आगे चलते हैं कार्टेज के बारे में। तो कार्टेज क्या है? कार्टेज देखिए, कार्टेज जो है कार्टेज अल्मेडा काफिला, इसको कार्टेज डायरेक्ट बोलेंगे। यह समुद्री व्यापार पर नियंत्रण नियंत्रण व्यवस्था थी, एक नियंत्रण व्यवस्था थी। इसके अंतर्गत कोई भी भारतीय या अरबी जहाज बिना परमिट के अरब सागर से नहीं जा सकता है, नहीं जा सकता था। इन जहाज़ों में काली मिर्च और बम बारूद यानी कि गोला बारूद ले जाना निषेध था। क्यों निषेध था? तो कारण था कि पुर्तगाली क्या करता था कि पुर्तगाली जो है पहले से थोड़ा सोच रखा था, ताकि हम ये सब अगर निषेध निषेध कर देंगे तो आगे चलकर मुझे कोई परेशानी नहीं होगा, ठीक है ना। और उसको टैक्स देना पड़ता था, और टैक्स देने के बाद वो सही सलामत जाने का अनुमति देता था, और उसके साथ एक व्यापार बेड़ा जो है नाव का वो भी छोड़ देता था कि देखता था कि कहीं कुछ मेरे खिलाफ कुछ षड्यंत्र तो नहीं रच रहा है। तो ये सब सारी घटनाएं जो जब आप N C E R T eight class पढ़िएगा आधुनिक भारत का इतिहास, तो उसमें कुछ मिले देखने को मिलेगा। तो आगे आगे देखते हैं पुर्तगालियों की भारत को देन, मतलब पुर्तगाली जो है भारत में आए थे तो उसका क्या-क्या देन था देखते हैं। तो भारत का जापान से व्यापार शुरू करने का श्रेय जो है वो पुर्तगालियों को ही दिया जाता है। नेक्स्ट आपका है भारत में प्रिंटिंग प्रेस लाने का काम वही किया सबसे पहले।
नेक्स्ट है, भारत में तंबाकू का भी विकास किया है कौन? तो पुर्तगालियों ने। आगे है, भारत में उसके बाद गोथिक स्थापत्य कला का भी आगमन किसने किया? पुर्तगाली ने। उसके बाद विभिन्न प्रकार के फल जैसे पपीता, संतरा, लीची, काजू, बादाम, अनानास, ठीक है ना, उसके बाद शकरकंद, बहुत सारी विदेशी जो है, विदेश फल जो है उसके माध्यम से भारत में जो है आया था, ठीक है। तो अब नेक्स्ट चलते हैं, क्योंकि पुर्तगाली तो हो गया, अब नेक्स्ट चलते हैं, ध्यान से समझिएगा। तो अब चलते हैं डच के बारे में, ठीक है ना। तो डच के बारे में जानते हैं, डच पुर्तगाली के बाद भारत आए, कौन? डच आए। ये नीदरलैंड और हॉलैंड के ही निवासी थे। कहाँ के? नीदरलैंड और हॉलैंड के, ठीक है। आगे चलते हैं, इनकी कंपनी, इनकी कंपनी का नाम United East India Company of Netherland था। नेक्स्ट है, डचों ने, डचों ने भारत में प्रथम फैक्ट्री की स्थापना 1605 में कहाँ? मसूलीपट्टनम में किया था, ठीक है, ध्यान रखिएगा इसको। डचों का भारत में प्रथम दल कार्नेलियस हाउसमैन, कौन? कार्नेलियस हाउसमैन के नेतृत्व में भारत आया था, ठीक है। उसके बाद भारत में डचों के प्रथम फैक्ट्री की स्थापना पीपली में की गई थी। नेक्स्ट देखते हैं कि डचों द्वारा स्थापित कारखाना, तो पहला मसूलीपट्टनम में, दूसरा पतोपोली में, ठीक है, तीसरा पुलीकट में, और अन्य भी है बहुत सारे जैसे सूरत, बिमलीपट्टनम हो गया, चाहे आपका कराईकल हो गया, चिनसूरा हो गया, कोचीन हो गया, कासिम बाजार हो गया, बालासोर हो गया, नागपट्टनम हो गया। तो ये सब भी डचों का फैक्ट्रियाँ रहा है, जो कि आगे देखेंगे। उसके बाद मुख्यालय का बात किया जाए, मुख्यालय का बात किया जाए तो पुलीकट को डचों ने व्यापारिक केंद्र और मुख्यालय बनाया, मुख्यालय बनाया। नेक्स्ट चलते हैं 1690 में, 1690 में पुलीकट के स्थान पर नागपट्टनम को मुख्यालय बनाया गया, ये भी ध्यान रखिएगा। आगे चलते हैं, स्थापित फोर्ट, स्थापित फोर्ट के बारे में, तो चिनसूरा, कहाँ? चिनसूरा में गुस्ताबुस फोर्ट की स्थापना की, कितना में? सोलह सौ तिरपन में। और सोलह सौ तिरसठ में कोच्चि में विलियम यानी कि फोर्ट विलियम की स्थापना किया, ये ध्यान रखिएगा, एग्जाम में पूछा जाता है। आगे अन्य महत्वपूर्ण तथ्य के बारे में थोड़ा जान लेते हैं। क्या, क्या है कि डचों ने मसाला द्वीप इंडोनेशिया यानी कि पुर्तगाली से जीता। नेक्स्ट है आपका डचों ने मलक्का तथा सिलोन यानी कि श्रीलंका को भी जीत लिया। आगे है कि डचों ने जाकर्ता को जीतकर नए नगर बैटिविनिया सॉरी बैटिविया की स्थापना भी की।
बहुत इंपॉर्टेंट बात है, इसको ध्यान रखिएगा कि मुगल बादशाह औरंगजेब ने साढ़े तीन प्रतिशत वार्षिक चुंगी लेकर बंगाल, बिहार और उड़ीसा की मस्तानी यानी कि उड़ीसा में व्यापार अधिकार डचों को दे दिया, प्रदान कर दिया, ठीक है ना। आगे चलते हैं। डचों की व्यापारी व्यवस्था सहकारिता यानी कि कार्टेज पर आधारित था। कार्टेज वही बताए ना थे, कार्टेज टैक्स के माध्यम से। नोट में एक बात दिया है, ध्यान से देखिएगा, भारत में डचों के आने से सूती वस्त्र उद्योग का, ध्यान रखिएगा, डचों के आने से सूती वस्त्र उद्योग का विकास हुआ और भारत में भारतीय वस्त्र का निर्यात वस्तु बनाने का श्रेय अगर किसी, किसी को दिया जाता है तो वो है डचों को। अब सवाल है जिस तरीका से पुर्तगाली का पतन हुआ था, ठीक उसी प्रकार देखते हैं कि किस तरीका से डचों का जो है पतन हुआ था, ठीक है ना। देखते हैं डचों का पतन कैसे हुआ था। तो देखिए, पहला था कि डचों, डच कंपनी पर सरकारी, सरकार का सीधा नियंत्रण था, इसीलिए थोड़ा प्रॉब्लम हो गया था। फ्री चाहिए तब ना, फ्री दीजिएगा तभी कुछ अच्छा कर पाएगा। और उसके बाद कंपनी के अयोग्य प्रशासन, प्रशासक और कंपनी में भ्रष्टाचार की भूमिका अत्यधिक मात्रा में फैल चुकी थी। नेक्स्ट में है डचों की भारत से अधिक रुचि इंडोनेशिया, इंडोनेशिया एवं मसाला द्वीप से थी, इसलिए उसका पतन भी है, ज़्यादा ध्यान भी नहीं दिया भारत पे। उसके बाद बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, बेडरा का युद्ध यानी कि बंगाल का युद्ध सत्रह सौ उनसठ ईस्वी में अंग्रेज और डचों के बीच को बीच हुआ था। तो अंग्रेज ने क्या किया, बुरी तरह से डचों को पराजित किया, परास्त कर दिया। तो डच की भारत में शक्ति समाप्त हो गई, ठीक है ना। तो अंग्रेज पढ़ने से पहले, अब नेक्स्ट तीसरा है, अंग्रेज पढ़ने से पहले, ब्रिटेन पढ़ने से पहले मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करता हूं कि please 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 PCS maker Amit Arya YouTube channel को आप सब्सक्राइब जरूर कर ले, ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो जो मिले वो इसी तरीका से रेगुलर मिले और आप जो है कहीं और पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। अब बिलीव मानिए, इतना पढ़ने के बाद आपका कोई एक क्वेश्चन अगर छूट गया जाए तो फिर आप मुझे ब्लेम कीजिएगा, ठीक है ना। तो चलिए नेक्स्ट आगे, आगे देखते हैं, अंग्रेज के बारे में जानते हैं। तो अंग्रेज के बारे में जानते हैं तो अंग्रेज जो है पंद्रह सौ निन्यानवे यानी कि 1599 ईस्वी में लंदन में व्यापारिक यानी कि व्यापारियों के एक समूह ने the governor and company of merchant of trading in to the East India, ठीक है, नामक कंपनी की स्थापना पूरब में के देशों के साथ व्यापार करने हेतु किया गया, ठीक है। एक अच्छा प्रयास था व्यापार करने का।
नेक्स्ट देखते हैं आगे, आगे क्या है कि पंद्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में John Milton Hall, John Milton Hall नामक अंग्रेज स्थल मार्ग से भारत आया, ठीक है ना। कौन? जॉन मिल्टन हॉल, ये नामक जो है अंग्रेजी स्थल मार्ग से भारत में आया। देखते हैं आगे, इंग्लैंड की महारानी एलिजाबेथ प्रथम, ध्यान रखिएगा, इंग्लैंड की महारानी एलिजाबेथ प्रथम ने दिसंबर 1600 ईस्वी में, दिसंबर 1600 ईस्वी में पंद्रह वर्षों के लिए, पंद्रह वर्षों के लिए पूर्वी देशों के साथ व्यापार करने का एकाधिकार प्रदान किया और यह अधिकार समुद्री मार्गों से ही व्यापार के लिए था, ठीक है ना। तो चलिए आगे देखते हैं। तो व्यापार का मौका मिल गया, तो आगे देखते हैं कौन जो है आगे दूत बन के या गवर्नर जनरल बन के भी आए। तो आगे चलते हैं, ध्यान से देखिएगा। जेम्स प्रथम द्वारा भेजे गए दूत, तो कौन-कौन दूत थे देख, देखते हैं आगे। 1608 ईस्वी में हेक्टर नामक अंग्रेजी जहाज कैप्टन हॉकिंस के नेतृत्व में भारत आया, जो सूरत बंदरगाह पर पहुंचा। ध्यान रखिएगा, ठीक है ना, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक ये वाला है। नेक्स्ट है कि समुद्र के रास्ते, समुद्र के रास्ते पहुंचने वाला पहला व्यक्ति जो था, अंग्रेज, अंग्रेजी पहला व्यक्ति कैप्टन हॉकिंस था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम में पूछा है, ध्यान रखिएगा। देखते हैं कैप्टन हॉकिंस ने है बादशाह जहांगीर, ध्यान रखिएगा बादशाह कौन, जहांगीर से मिलने आगरा पहुंचा, ठीक है। आगे क्या हुआ कि जहांगीर ने पहले हॉकिंस को सूरत में व्यापार करने की अनुमति दे दी, परंतु स्थानीय सौदागर एवं पुर्तगीज ने विरोध के कारण विरोध करने लगा, तो विरोध के कारण यह अनुमति क्या कर दिया गया, रद्द कर दिया गया। तो आगे देखते हैं 1612 ईस्वी में सवाली के युद्ध में, सवाली के युद्ध में अंग्रेज कैप्टन वेस्ट, अंग्रेज जो है कैप्टन वेस्ट ने पुर्तगीज सेना को परास्त कर दिया और इसकी वीरता को देखते, देखने के कारण तेरह सोलह सौ तेरह ईस्वी में जहांगीर ने, ठीक है ना, किसने, जहांगीर ने अंग्रेज को सूरत में अस्थायी फैक्ट्री लगाने का अनुमति दे दिया, ठीक है, अनुमति दे दिया जहांगीर ने। तो उसके बाद क्या हुआ कि फैक्ट्री की स्थापना के बारे में थोड़ा जान लेते हैं। तो फैक्ट्री में ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपना पहला कारखाना 1611 ईस्वी में मसूलीपट्टनम में स्थापित किया। ध्यान रखिएगा, अंग्रेज ने क्या किया, अंग्रेज यानी कि इंग्लैंड ने 1611 ईस्वी में मसूलीपट्टनम में स्थापित कर दिया, ध्यान रखिएगा, पहला कारखाना, ठीक है ना। नेक्स्ट है आपका 1613 ईस्वी में सूरत में अंग्रेजों ने प्रथम अस्थायी फैक्ट्री की स्थापना, जिसका अध्यक्ष जो है थॉमस एल्बर्ट को बनाया गया। यहाँ पर ध्यान दीजिए, स्थापित किया था प्रथम यहाँ पे, ठीक ना, 1611 में मसूलीपट्टनम में।
लेकिन वाकई में अस्थायी फैक्ट्री का बात करेगा तब आपको देना होगा कहाँ, सूरत में, ठीक है, ध्यान रखिएगा। आगे चलते हैं। 1609 ईस्वी में सम्राट जेम्स प्रथम ने कंपनी के व्यापारी अधिकार को अनिश्चित काल के लिए बढ़ा दिया। वो उस समय पंद्रह वर्ष के लिए था, लेकिन यहाँ पे सम्राट जो है जेम्स प्रथम जब बने तो 1609 ईस्वी में, तो वो अनलिमिटेड यानी कि अनिश्चित काल के लिए बढ़ा दिया गया। तो उसके बाद क्या हुआ, तो उसके बाद देखते हैं आगे क्या होता है। तो सबसे पहला हम जानते हैं बहुत इंपॉर्टेंट है सर थॉमस रो। तो सर थॉमस रो यानी कि जेम्स प्रथम के दूत के रूप में 18 सितंबर, 18 सितंबर 1615 ईस्वी में सूरत पहुंचा, ठीक है। उसके बाद 10 जून 1616 में थॉमस रो जहांगीर से मिलने अजमेर गया, ठीक है, जहांगीर से मिलने। उसके बाद वो क्या हुआ कि 1632 ईस्वी में अंग्रेजों ने गोलकुंडा के बंदरगाह से व्यापार पर एक अधिकार प्राप्त कर लिया। आगे देखते हैं, 1633 ईस्वी में पूर्वी तट पर अंग्रेजों ने अपना पहला फैक्ट्री बालासोर और हरिपुरा में स्थापित किया, 1633 ईस्वी में, ठीक है ना। अंग्रेजों ने पहला फैक्ट्री जो है बालासेट, बालासोर और हरिहरपुरा। नेक्स्ट चलते हैं, सोलह सौ उनचालीस ईस्वी में फ्रांसीसी डे ने, फ्रांसीसी डे ने चंद्रगिरी के राजा से मद्रास को पट्टे पर ले लिया और वहाँ फोर्ट, ध्यान रखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, वहाँ पर क्या बनवाया, फोर्ट सेंट जॉर्ज की स्थापना की, ठीक है ना। और सोलह सौ इकसठ ईस्वी में ब्रिटेन के राजा, ब्रिटेन के राजा चार्ल्स द्वितीय ने, किसने, चार्ल्स द्वितीय ने पुर्तगाली राजकुमारी कैथरीन से विवाह के उपलक्ष्य में अंग्रेजों को बम्बई दहेज में दे दिया गया था। ये भी क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। आगे चलते हैं, राजा चार्ल्स ने, राजा चार्ल्स ने 10 पाउंड वार्षिक किराया पर बम्बई को East India company, East India company को सौंप दिया। उसके बाद क्या हुआ कि गुला-, गोराल्ड अंगियार को, गुल-, गोराल्ड अंगियार को बम्बई का वास्तविक संस्थापक माना जाता है। तो ये भी क्वेश्चन जो है एग्जाम में पूछे जाते हैं, ध्यान दीजिएगा। आगे आगे है आपका कि बंगाल में ब्रिटिश फैक्ट्रियों की स्थापना किस तरीका से हुआ, थोड़ा इसके बारे में भी जान लेते हैं। तो बंगाल के सूबेदार शाह शुजा ने, किसने, शाह शुजा ने सोलह सौ इक्यावन ईस्वी में एक फरमान जारी कर बंगाल में लगभग, बंगाल में लगभग तीन हजार रुपया वार्षिक कर यानी कि टैक्स के बदले व्यापार का निषेधाधिकार अंग्रेज को प्रदान कर दिया। मतलब कहने का मतलब कि बंगाल के जो सूबेदार हैं शाह शुजा ने सोलह सौ इक्यावन ईस्वी में एक फरमान जारी किया। उसमें क्या किया, तीन हजार रुपया वार्षिक टैक्स के बदले व्यापार का निषेधाधिकार अंग्रेजों को प्रदान कर दिया, लिया तीन हजार के वार्षिक टैक्स पर। आगे देखते हैं सोलह सौ इक्यावन ईस्वी में ब्रिजमैन, ब्रिजमैन के नेतृत्व में बंगाल के हुगली नामक स्थान पर, हुगली नामक स्थान पर प्रथम अंग्रेजी कारखाना की स्थापना भी हुआ। तो ये भी क्वेश्चन है, ठीक है ना, ध्यान रखिएगा। आगे हुगली के बाद कासिम बाजार, पटना एवं राजमहल में अंग्रेजी कारखाना खोले गए, अंग्रेजी कारखाना खोले गए। आगे देखते हैं सोलह सौ छियासी ईस्वी में अंग्रेजों एवं औरंगजेब की भिड़ंत हुई सोलह सौ अड़सठ में। कारण क्या था, तो हुगली में अंग्रेजों द्वारा लूटपाट, तो अंग्रेज लूटपाट करने लगे, इसी के कारण लड़ाई हुआ औरंगजेब में, ठीक है ना। तो लड़ाई में अंग-, अंग्रेजों जो है, अंग्रेज की हार हुई और अंग्रेज को हुगली से भागना पड़ा। तो हुगली से भागना पड़ा तो फिर बाद में अंग्रेज क्या, औरंगजेब क्या किए कि डेढ़ लाख हर्जाना लेकर, ठीक है ना, व्यापार की छूट प्रदान फिर से कर दिया। ये गलती किया यहाँ पे, ठीक है ना। आगे चलते हैं, सोलह सौ अंठानवे ईस्वी में बंगाल के सूबेदार अजीम उस शान, अजीम उस शान ने सुतानी, कालीकत्ता एवं गोविंदपुर की जमींदारी अंग्रेज को सौंप दी। उसी समय, उसी समय सुतान, ए, सुतांती कोल, कोलिकत्ता एवं गोविंदपुर का जमींदार इब्राहिम खान था। तो यहाँ क्वेश्चन भी बनता है कि उस समय का जमींदार कौन था जब सुतांती, कोलिकत्ता एवं गोविंदपुर था। तो आगे चलते हैं, देखते हैं। जॉब चार्नॉक ने सुतांती, कोलकाता एवं गोविंदपुर को मिलाकर एक नए नगर कलकत्ता का नींव रखा, ठीक है ना। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। क्या कहा, इसी कारण जॉब चार्निक को, ठीक है ना, जॉब चार्निक को कलकत्ता का संस्थापक कहा जाने लगा। सत्रह सौ ईस्वी में कलकत्ता में फोर्ट विलियम की स्थापना की गई। उसके बाद क्या हुआ, इसका गवर्नर चार्ल्स आयर को बनाया गया। ध्यान रखिएगा, हर एक पॉइंट जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं बोलूँगा ज़्यादा नहीं, लेकिन आप बार-बार देखिएगा, पोस्ट, पोस्ट करके वीडियो को अच्छे से देखिएगा और याद कीजिएगा। हो सके तो लिख जरूर लीजिएगा, लिखने से आपको हंड्रेड परसेंट याद होने का संभावना बनता है। आगे देखते हैं, सत्रह, सत्रह सौ ईस्वी में कलकत्ता को पहला प्रेसिडेंसी नगर घोषित किया गया।
आगे चलते हैं, फर्रुख सियार के फरमान, यही कारण रहे, बहुत बड़ा कारण रहे फर्रुख फर्रुख सियार का फरमान जो है जारी करने का, करने का बहुत बड़ा रीजन यहाँ रहा कि अंग्रेज जो है उसका प्रभुत्व बढ़ा भारत पे और अंग्रेज गुलाम होने के कगार पे आ गया था और इसी के कारण अंग्रेज और ज़्यादा मात्रा में अपना पकड़ और ज़मीन बन जमा रखा था। तो जानते हैं फर्रुख सियार का क्या फरमान था। तो पहला फरमान, सर्जन हैमिल्टन ने बादशाह फर्रुख सियार को एक भयानक बीमारी से मुक्ति दिला दी। ठीक है ना, बहुत अच्छा बात है, ध्यान दीजिएगा कि सर्जन कौन, सर्जन हैमिल्टन ने बादशाह फर्रुख सियार को एक भयानक बीमारी हो गई थी, उस बीमारी से मुक्ति दिलाई। इससे प्रसन्न होकर बादशाह क्या किया, तीन गो फरमान जारी कर दिया। अब देखिए वो फरमान कौन सा कौन सा था। तो पहला फरमान था, बंगाल में तीन हजार वार्षिक कर अदा करने पर कंपनी को उसके समस्त व्यापार में सीमा शुल्क टैक्स कर दिया। यानी कहने का मतलब तीन हजार वार्षिक टैक्स दीजिए, हम आपको कहीं पर भी व्यापार करने का अनुमति दे दी, दे देंगे। उसके बाद देखिए, उसके बाद भी क्या हुआ, कोलकाता के आसपास अड़तीस गांव, कोलकाता के आसपास अड़तीस गांव खरीदने का भी अधिकार जो है दे दिया। बहुत गलत किया। आगे देखते हैं, बम्बई में ढल ढाले गए सिक्के, अंग्रेज द्वारा जो ढाले गए सिक्के हैं वो मुगल साम्राज्य में चलाने का छूट भी दे दिया गया। अब बताइए, ये और बड़ा गलती किया। और उससे भी ज़्यादा ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे सूरत में दस हजार वार्षिक देन पर कंपनी के समस्त आयात निर्यात को टैक्स से मुक्त कर दिया गया। यानी कि दस हज़ार का जो है वार्षिक सालाना दीजिए और टैक्स मुक्त कर दिया। तो यहाँ तक आपका, यहाँ तक, यहाँ तक का आपका वीडियो जो है डच पार्ट वन जो है वो कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट वीडियो में पार्ट टू लाएंगे, जो कि पूरा पुर्तगाली यूरोपीय कंपनियों का जो है आगमन वो कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद मैं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन लाऊंगा जो कि 40 क्वेश्चन 50 क्वेश्चन होंगे। अब वो जो है BPSC, पीसीएससी, जिस जितना भी एग्जाम है पीसीएस, ठीक है, पीसीएस का या पीसीएस का, यूपी हो चाहे झारखंड हो या मध्य प्रदेश हो या कोई भी हो, वो सबके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा। लेकिन उससे पहले मैं ये बताना चाहता हूँ कि यदि आप यूट्यूब चैनल पे नए हो, मेरे यूट्यूब चैनल पे नए हो, तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाएं और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए ताकि आपका भला हो जाए, साथ में मेरा भी हो जाए। ठीक है ना। तो आगे चलते हैं, नेक्स्ट वीडियो में हम सब फिर मिलेंगे, ठीक है ना। PCS maker YouTube channel आप सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।